राइट मेरे भाइयों तो काफ़ी लोगों को जो है ये कंफ्यूजन थी कि भाई फिनेस्ट्राइड या डूटास्ट्राइड में से कौन सी जो है हम लोगों के लिए बेटर रहेगी हेयर लॉस को ट्रीट करने के लिए। तो भाइयों, आज की जो वीडियो है इसके अंदर कंप्लीटली जो हम डिस्कस करेंगे डूटास्टेराइड की जो है effectiveness as compare to finasteride और क्या उसकी सेफ्टी प्रोफ़ाइल है स्टडीज़ के अंदर क्या निकल के आता है और कौन कौन सी कंट्रीज़ के अंदर जो है ड्यूटास्टेराइड एक्चुअल में अलाउड है हेयर लॉस के लिए, ये सब भी गाइस आज की वीडियो को हम डिस्कस करने वाले हैं तो बने रहिए। भाइयों, पहले तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब चैनल को गाइस ज़रूर कर दीजिए, इससे गाइस चैनल को सपोर्ट मिलता है और वीडियोस बनाने का और ज़्यादा एक मोटिवेशन आता है गाइस अंदर से। तो भाइयों वीडियो स्टार्ट करते हैं। भाइयों, आज जो हम स्टडी उठाने वाले हैं, इसके अंदर दो पार्टी के लोग हैं। एक जो पार्टी है गाइस उसके अंदर फिनेस्ट्राइड के यूजर्स लिए गए हैं और जो दूसरी पार्टी है भाइयों, उसके अंदर ड्यूटास्टेराइड यूजर्स लिए गए हैं। गाइस दोनों ही जो यूजर्स हैं, उनको हेयर लॉस की प्रॉब्लम है, male pattern baldness, androgenetic alopecia भी बोलते हैं जिसको, उसके लिए जो है treatment स्टार्ट किया गया इनका। और गाइज जब इनके धीरे धीरे करके इनको treatment दिया गया दोनों मेडिसिन का, जो गाइस रिजल्ट्स निकल के आए हैं ओवर द टाइम गाइस वो मैं आपको बता दूं काफ़ी अमेजिंग एक रिजल्ट निकल के आया है कि जो फिनेस्ट्राइड के यूजर्स थे गाइस उनका जो रिजल्ट था वो अच्छा तो आया ही था, but guys on the other hand जो हमारे ड्यूटास्टेराइड के यूजर्स थे उनका रिजल्ट गाइस बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आया है एज कंपेयर टू फिनेस्ट्राइड। जी हाँ गाइस, बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट आया एज कंपेयर टू फिनेस्ट्राइड। और गाइस ये तो होना ही था क्योंकि जो ड्यूटास्टेराइड है गाइस वो जो हमारी बॉडी के अंदर डीएचटी लेवल्स है वो काफ़ी हद तक इनफैक्ट गाइस ऑलमोस्ट 90% से भी ऊपर तक कम कर देता है हमारी बॉडी के अंदर, जो कि फिनेस्ट्राइड से कंपेरेटिवली बहुत एक ज़्यादा अमाउंट है। भाइयों यही एक बड़ा रीजन बनता है ड्यूटास्टेराइड को काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने का। अब भाइयों स्टडीज़ के अंदर निकल के देखते हैं हम कि साइड इफेक्ट जो प्रोफाइल है वो क्या निकल के आता है, कि दोनों से जो है कितने कितने हमें साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। भाइयों ये बात जान के आपको बहुत खुशी होगी कि फिनेस्ट्राइड और ड्यूटास्टेराइड के साइड इफेक्ट्स, जी हाँ गाइस ध्यान से सुनिएगा, फिनेस्ट्राइड और ड्यूटास्टेराइड से होने वाले जो साइड इफेक्ट्स स्टडी के अंदर निकल के आए हैं वो ऑलमोस्ट इक्वल हैं। जी हाँ गाइस, एक काफ़ी खुशखबरी है क्योंकि हेयर काउंट जो है दोनों दोनों में से ड्यूटास्टेराइड का ज़्यादा निकल के आया है और जो साइड इफेक्ट प्रोफाइल है वो दोनों का सेम निकल के आया है। तो गाइस ये बहुत एक फ्यूचरिस्टिक और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है ड्यूटास्टेराइड यूजर्स के लिए, जो कि साइड इफेक्ट्स की वजह से फिनेस्ट्राइड से ड्यूटास्टेराइड पे या फिर ड्यूटास्टेराइड को लेने से डरते हैं कि हमेशा साइड इफेक्ट ना हो जाए ड्यूटास्टेराइड लेने से। तो भाइयों ये जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है और इसके अंदर guys over the years guys हमने ये भी देखा है कि जो फिनेस्ट्राइड के यूजर्स हैं जब वो ड्यूटास्टेराइड पर शिफ्ट होते हैं, अगर उनको एक्स्ट्रा रिजल्ट चाहिए होता है या फिर जो है वो फिनेस्ट्राइड के रिजल्ट से अनहैप्पी होते हैं, वो ड्यूटास्टेराइड के ऊपर शिफ्ट होते हैं, तो देखा ये जाता है कि जो मोस्ट यूजर्स होते हैं गाइस फिनेस्ट्राइड के, जो शिफ्ट होते हैं ड्यूटास्टेराइड के ऊपर, उनको भी साइड इफेक्ट नहीं होते अगर उनको पहले फिनेस्ट्राइड से भी साइड इफेक्ट नहीं हुए हैं। समझ रहे हैं गाइस मैं क्या कहना चाहता हूँ? गाइस इस स्टेटमेंट का ये मतलब है कि पहले जो है अगर आप फिनेस्ट्राइड ले रहे थे और आपको जो साइड इफेक्ट्स है वो बिल्कुल नहीं या फिर साइड इफेक्ट जो है महसूस नहीं होते थे और आप ड्यूटास्टेराइड पर शिफ्ट होना चाहते हैं, तो स्टडीज़ के अंदर और गाइस लोगों के पर्सनल ब्लॉग्स के अंदर ये निकल के आता है कि ड्यूटास्टेराइड से भी उनको जो साइड इफेक्ट्स हैं वो मिनिमम या फिर कोई साइड इफेक्ट्स ऐसा अलग से हो, नहीं होता। तो भाइयों सेफ्टी की जो बात निकल के आई स्टडी के अंदर वो एक काफ़ी प्रॉमिसिंग लगती है और आप जो है निश्चिंत हो सकते हैं स्टडी के ऊपर जाके कि जो ड्यूटास्टेराइड है उसके लिए अगर आप डर डर रहे थे कि भाई साइड इफेक्ट हो सकता है इससे या क्या फिनेस्ट्राइड सेफ ऑप्शन है या मुझे डुटास्टेराइड लेना चाहिए या नहीं, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है। अब भाइयों पर्सनली जो है मैं आपसे अगर शेयर करूँ कि मैं जो है अभी पर्सनल अपने जो मैं थेरेपी ले रहा हूँ उससे सेटिस्फाइड हूँ, बट मैं भी जो है फ्यूचर में डुटास्टेराइड ऐड करने की डेफिनेटली सोच सकता हूँ। गाइस कई डॉक्टर्स जो हैं ये भी एडवाइस करते हैं कि आप जो है फिनेस्ट्राइड के साथ साथ डुटास्टेराइड की वीकली डोजेज ऐड कर लें, जिससे कि दोनों मेडिसिन का जो है वो फायदा हो जाए और आपको साइड इफेक्ट्स का जो होने का चांस है वो और कम हो जाए। ये भी गाइस एक अच्छा सोल्यूशन होता है साइड इफेक्ट्स वगैरह से बचने के लिए। और गाइस रही बात इफेक्टिवनेस की, वो तो हमने देख लिया कि स्टडी के अंदर कितनी अच्छी इफेक्टिवनेस निकल के आई है डुटास्टेराइड की। भाइयों मतलब ये स्टडी देखने के बाद अगर आपको कोई भी क्वेरी आती है माइंड के अंदर और आपको अभी भी कोई डाउट रहता है इससे रिलेटेड, तो डेफिनेटली गाइस मेरे से वीडियो के नीचे पूछिए, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा जितना मेरे से हो पाएगा। एंड भाइयों चैनल को ऐसी प्यार दिखाते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए एंड शेयर करते रहिए। Thanks for watching the video guys and have a great day.